नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कन्या राशि के जातकों के लिए जून 2020 का राशिफल कि कन्या राशि के जातकों का जून का माह कैसा बीतेगा। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपकी जन्म कुंडली में जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर छः का अंक है तो उसका मतलब आपकी कन्या राशि बनती है और आप ये वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम कन्या राशि में ग्रह गोचर देखें तो चतुर्थ भाव में धनु राशि में केतु विद्यमान है, पंचम भाव में गुरु व शनि है और दोनों ही वक्री अवस्था में है। षष्ठ भाव में कुंभ राशि में मंगल है और आगे चल के माह के अंत में मंगल जो है मीन राशि में प्रवेश करेंगे और आपके सप्तम में आ जाएंगे। भाग्य भाव में आपके स्वराशि के शुक्र विद्यमान है वक्री अवस्था में और उनके संग सूर्य की भी युति है। चौदह जून के बाद सूर्य आपके दशम भाव में प्रवेश करेंगे और वहां उनकी राहु और बुध के संग युति हो जाएगी। इस प्रकार चौदह जून के बाद आपके दशम भाव में राहु, सूर्य व बुध की युति होगी जो माह के अंत तक रहेगी। तो ये तो है कन्या राशि के जातकों का ग्रह गोचर। इस ग्रह गोचर का प्रभाव कन्या राशि के जातकों को क्या मिलेगा? मेरे, मेरा ये मानना है कि कन्या राशि के जातकों के लिए जून का महीना काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जून का महीना काम के हिसाब से बहुत बेहतरीन है, क्योंकि आपका लग्नेश बुध और दशमेश बुध जो है दशम भाव पे विद्यमान हो, तो चाहे आप व्यापार करते हो या आप जॉब में हो, आपके लिए काम के लिए बेहतरीन समय है। तो सबसे पहले हम बात करें जॉब करने वालों के लिए। जो जॉब में है, नौकरी में है, तो उनको अपने काम में उच्च अधिकारियों की सराहना मिलेगी, काम में आपको जॉब सेटिस्फेक्शन मिलेगा। हो सकता है ऑफिस में आपको कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंप दी जाए जिसके कारण आपका मान सम्मान व प्रतिष्ठा बढ़े। और कन्या राशि के वो जातक जो कि इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि उनको किसी तरीके से जॉब मिल जाए, तो जॉब मिलने के लिए भी एक गोचर काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपकी कुंडली में दशाएं शनि की, बुध की या चंद्र की दशा या अंतर्दशा चल रही है तो इस गोचर में चौदह जून के बाद आपको जॉब मिलने की संभावना बनती है। लेकिन कन्या राशि के वो जातक जो कि जॉब बदलना चाहते हैं, तो मैं उनसे कहूँगी, क्योंकि षष्ठे शनि आपके वक्री हैं और दशमेश बुध भी वक्री अवस्था में है, तो आप इस गोचर में जॉब बदलने का विचार ना करें, जो जॉब है उसी को कंटिन्यू करें। क्योंकि जब ग्रह वक्री होता है तो इस बात का कयास लगाना मुश्किल होता है कि वो ग्रह किस प्रकार का इफेक्ट देगा, क्योंकि कई बार जब बुध जैसा ग्रह वक्री होता है वो कुछ समय के लिए वक्री होता है, तो उस समय कहते हैं कि कुछ नए काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, कि जो आपका वर्तमान काम चल रहा है आप उसे करते रहिए। आप कुछ नया करने की सोचेंगे तो हो सकता है अचानक किसी प्रकार की परेशानी आ जाए, कोई बाधा आ जाए, तो इसका ध्यान रखिए। आपके पास जॉब नहीं है तो तो आपके लिए बेटर है कि आप जॉब ज्वाइन करें, लेकिन अगर आपके पास वर्तमान जॉब है तो आप अब से बदलने का भी विचार ना करें। जॉब बदलने के लिए आपको आगे समय मिलेगा, जब आपका बुध वक्री नहीं होगा तो उस पोजीशन में, और आगे चलकर उनतीस जून को आपका गुरु भी वक्री नहीं रहेगा जो आपका सप्तमेश है, तो ऐसी स्थिति में आप जो है जुलाई के महीने में जॉब बदलने के लिए आपके पास बेहतरीन समय होगा।
और जो सरकारी नौकरी में है, उनसे मैं कहूँगी कि 14 जून तक वो विशेष सावधानी बरतें, क्योंकि सरकार का कारक सूर्य नवम भाव में होगा तो हो सकता है ऑफ़िस में आपको किसी से कोई वाद विवाद हो जाए, आपको किसी प्रकार का कोई अपमान हो जाए, किसी प्रकार की स्थिति हो, कोई चीज़ आपके खिलाफ नेगेटिव चले जाए, इसका विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं व्यापारी वर्ग के लिए। तो व्यापारी वर्ग के लिए काम ये ऐसा समय है कि अब वो अपना काम दोबारा नए ढंग से सेटल कर सकते हैं। उनका जो लंबे समय से काम रुक गया था, उस काम की नई शुरुआत करें और सरकार के जो नीति नियम वगैरह चल रहे हैं, उसका भी उनको विशेष रूप से फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि चौदह जून के बाद सूर्य उनके दशम में आ जाएगा तो उनके काम की गति और अधिक बढ़ेगी और वो नए ढंग से अपने काम को प्लान कर पाएँगे। तो व्यापारी वर्ग के लिए भी समय अच्छा है। धन संबंधी मामलों में कहें तो धनेश शुक्र जो है वो भाग्य भाव में अपनी स्वराशि में विद्यमान है और उनकी, उनके ऊपर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है, जो धन संबंधी मामलों में शुभ संकेत है। अगर आपको कहीं से धन आने का विचार था और आपकी दशाएँ भी कुछ धन से संबंधित भावों की या यानी दशाएँ आपकी शुक्र की, चंद्र की या बुध की या शनि की चल रही है, तो ऐसी स्थिति में आपके पास धन आने की पूरी संभावना बनती है। भाग्य की बात करें तो भाग्य का आप कन्या राशि के जातकों को पूरा साथ मिला हुआ है, क्योंकि भाग्य शुक्र अपनी स्वराशि में विद्यमान है और उनके ऊपर देवगुरु बृहस्पति की स्थिति है, तो भाग्य का पूरा साथ है कन्या राशि के जातकों के लिए। उनका लग्नेश और दशमेश स्वराशि का है और भाग्य शुक्र भी स्वराशि का है, तो काम के लिए बहुत बेहतरीन समय है। तो लॉकडाउन के बाद जो स्थितियाँ बनी हैं, अब धीरे धीरे लोग काम की तरफ़ लौट रहे हैं, तो कन्या राशि के जातकों का एक बेहतरीन समय है कि दोबारा अपनी लाइफ में वो सेटल हो जाएँ। कोर्ट केसेस की अगर हम बात करें तो इस माह जो है, माह के आरंभ में तो मंगल आपके छठे भाव में विद्यमान रहेंगे और मंगल जब छठे भाव से हटेंगे तो सूर्य देवता जो दशम भाव में विराजमान हो जाएँगे। तो ये संकेत इस बात का है कि अगर आपकी कोर्ट केस की डेट जून के माह में आती है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, वो स्थिति आपके लिए पॉजिटिव रहेगी, शत्रु आपसे दबे रहेंगे, भयभीत रहेंगे। अब हम बात करें सावधानी की, तो सावधानी में पहली सावधानी रखें दाम्पत्य जीवन को लिए, क्योंकि दाम्पत्य सुख का कारक शुक्र वक्री अवस्था में है, सप्तमेश गुरु वक्री अवस्था में है और माह के अंत तक आते आते सप्तम भाव में अष्टमेश मंगल की उपस्थिति इस बात का संकेत दे रही है कि आप दाम्पत्य जीवन में सावधानी बरतें, क्योंकि जब शुक्र जैसा ग्रह वक्री होता है तो पति पत्नी में एक दूसरे के प्रति अपेक्षा बढ़ जाती है और वो सोचते हैं कि हमारी अपेक्षा पूरी हो, और अगर जब अपेक्षा पूरी नहीं होती तो पति पत्नी में तनाव की स्थिति बनती है। इसलिए आप पति पत्नी के संबंधों में विशेष रूप से सावधानी बरतें। कन्या राशि के वो जातक जो विवाह के इच्छुक थे, उनके विवाह के प्रस्ताव आने की संभावना जून के माह में बन सकती है। और इसके साथ ही जो नवविवाहित दंपति अपनी संतान को प्लान करना चाहते हैं, अगर उनकी पंचमे शनि या उनके नववे शुक्र की दशा चल रही है तो वो संतान के लिए प्लान कर सकते हैं। कंसेप्शन के लिए समय सही रहेगा।
आपका लग्नेश बुध वक्री अवस्था में चल रहा है तो मेरा मानना है कि आप अपनी हेल्थ को लेकर सचेत रहें, क्योंकि वैसे भी लग्नेश बुध जो है इस समय कुंडली में राहु केतु के अक्ष में बैठा है और वक्री अवस्था में है। आपकी कोई पुरानी बीमारी जिससे आप पीड़ित थे वो दोबारा निकल के आ सकती है, इसका विशेष रूप से ध्यान रखिए। और बुध की कनेक्टिविटी राहु के संग है। बुध की कनेक्टिविटी जब राहु के संग होती है तो जिनको त्वचा संबंधी रोग होते हैं, स्किन की कोई प्रॉब्लम होती है, तो वो स्किन की प्रॉब्लम दोबारा आपके पास आ सकती है। या आपको किसी प्रकार का कोई डिप्रेशन वगैरह था तो ऐसी प्रॉब्लम भी आपको परेशान कर सकती है, यानी आपकी मन की स्थिति बिगड़ सकती है, क्योंकि राहु जैसा ग्रह जो है जब बुध से युति बनाता है तो डिप्रेशन वगैरह देता है, स्किन की प्रॉब्लम देता है, या जो एपिलेप्सी वगैरह के रोगी हैं, मिर्गी वगैरह के रोगी हैं, वो विशेष रूप से इस चीज़ की सावधानी रखें, क्योंकि पुरानी बीमारी उखड़ के आ सकती है। आपका कोई हार्ट प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, तो सावधानी बरतिए। अब मैं कहना चाहूँगी कन्या राशि के वो जातक अगर जो कोई जिनको लॉकडाउन खुलने के बाद अब कोई स्थान परिवर्तन की इच्छा है कि वो कहीं और जॉब करते थे और वर्तमान में अपनी पुरानी जगह लौटना चाहते थे, तो मैं उनसे कहूँगी सावधानी बरतें, क्योंकि शनि वक्री अवस्था में और शनि जो है चौथे भाव का भी फल दे रहे हैं, तो आप अगर स्थान परिवर्तन करते हैं, यात्रा जाते हैं, ध्यान रखिएगा, बहुत सावधानी बरतिएगा, यात्रा में किसी प्रकार का कोई कष्ट आपको परेशान कर सकता है, क्योंकि आपका षष्ठेश वक्री है, कोई आपको बीमारी लग सकती है, कोई इन्फेक्शन लग सकता है। वैसे भी देश में कोरोना का संक्रमण चल रहा है, तो अगर आप यात्रा करें तो पूरी सावधानी से यात्रा करें, क्योंकि स्थान परिवर्तन आपका होगा और वो स्थान परिवर्तन में कष्ट आपका गोचर आपका दिखा रहा है। अब हम बात करें कुटुंब के सुख की, तो कुटुंब के सुख का भावी गुरु, गुरु जो है अपने भाग्य भाव में विराजमान है, तो परिवार में तो अच्छी शांति रहेगी, परिवार के संबंधों सदस्यों में आपसी सामंजस्य रहेगा, पारिवारिक जीवन के बढ़िया भाग्यशाली हैं कि कन्या राशि के जातक आपस में अच्छे सामंजस्य के संग रहेंगे और बस थोड़ी सी पति पत्नी के संबंधों में सावधानी रखने की जरूरत है। अब हम बात करते हैं आपके लिए शुभ तिथियां कि जून के माह में कन्या राशि के जातकों के लिए शुभ तिथियां कौन सी हैं जब चंद्रमा उनका पॉजिटिव होगा और उस दिन वो अगर किसी काम का प्लान करेंगे तो निश्चित रूप से उनको सफलता मिलेगी। वो शुभ तिथियां मैं आपको बता रही हूँ, एक व पाँच जून, छः व ग्यारह जून, बारह व तेरह जून, चौदह व पंद्रह जून, इक्कीस व बाईस जून, तेईस व चौबीस जून, अट्ठाईस व उनतीस जून वो शुभ तिथियाँ हैं कि इस दिन अगर आप किसी कार्य का प्लान करेंगे, कोई आपको इंटरव्यू देना हो, कहीं यात्रा करनी हो, किसी से कोई बात करनी हो, कोई निवेश करना हो, कोई प्लानिंग करनी हो, तो उसमें निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। अब मैं आपको अशुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका नेगेटिव होगा, यानी चंद्रमा नेगेटिव कब होता है? जब चंद्रमा हमारा चौथा, आठवां, बारहवां हो। तो कन्या राशि वाले जातकों के लिए चंद्रमा नेगेटिव होता है जब चंद्रमा धनु में होता है, मेष में होता है या सिंह में होता है। तो धनु, चंद्रमा जब धनु में हो, मेष में हो, सिंह में हो, तो उस दिन किसी नए कार्य का विचार ना करें और उन तिथियों को डाल टालें, महत्वपूर्ण कार्य ना करें। वो अशुभ तिथियां आप नोट कीजिए, सात व आठ जून, सोलह व सत्रह जून, अठारह व पच्चीस जून, छब्बीस व सत्ताईस जून वो अशुभ तिथियां हैं जब चंद्रमा आपका नेगेटिव होगा। तो भूल के भी इन तिथियों में किसी नए काम की शुरुआत ना करें, क्योंकि चंद्रमा हमारा मन का कारक है। अगर हमारा मन सही नहीं होता और उस दिन हम कोई काम कर लेते हैं तो काम तो शुरू हो जाता है, लेकिन काम में बाधा आ जाती है और काम बीच में छूट जाता है।
आपको कहीं जॉब ज्वाइन करनी हो, कहीं इंटरव्यू देने जाना हो, किसी से ऑनलाइन बात करनी हो, तो इन तिथियों को आप नोट करके रखिए। सात व आठ जून, सोलह व सत्रह जून, अठारह व पच्चीस जून, छब्बीस व सत्ताईस जून। साथ ही मंगल की कनेक्टिविटी आपके छठे भाव से भी है, सप्तम भाव से भी है। ध्यान रखिए, वाहन सावधानी से चलाइए, किसी प्रकार की चोट या दुर्घटना आपको परेशान कर सकती है। तो दर्शकों, ये था कन्या राशि के जातकों के लिए काम का बहुत बेहतरीन समय आया है। लग्नेश व दशमेश स्वराशि के विद्यमान है, भाग्य शुक्र भी अपनी राशि में है और पंचमेश पंचम भाव से गुरु की भी दृष्टि है। तो आपके लिए एक बेहतरीन समय है जब आप अपने काम को लॉकडाउन के बाद नए सिरे से शुरू कर सकते हैं। और ये समय ऐसा है कि आपने अगर ढंग से अपना काम को व्यवस्थित करा तो जून के महीने में आपका काम काफ़ी हद तक सेटल हो जाएगा और आप अपने काम को फिर पुराने ढंग से कर पाएंगे। तो इसमें आपको कोई विशेष प्रकार की बाधा नहीं होगी। तो दर्शकों, आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।